बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बना वाइट चिकन पुलाव तो जीतना बहुत ही मज़ेदार सी वाइट चिकन पुलाव की recipe आप लोगों से शेयर करूँगी। Recipe आप लोगों ने पूरी वॉच करनी है। अगर आप चाहते हैं तो ऐसा खिला खिला सा मज़ेदार सा आपका चिकन पुलाव तैयार हो तो recipe को पूरा वॉच कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। वन के जी चिकन ले लिए, बड़े बाउल में डाल दिया इसको। अब इसी में शामिल करूँगी मैं एक कप भर के दही या 200 ग्राम के करीब आप इसमें शामिल करेंगे दही। साथ ही शामिल कर देंगे दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। ये देखें चला गया। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी पंद्रह से अठारह छोटी वाली हरी मिर्चें थी मेरे पास, मोटी मोटी सी कूट के ये ऐड कर देंगे। साथ ही शामिल करेंगे डेढ़ टेबल स्पून नमक, चला गया। साथ ही शामिल कर देंगे डेढ़ टी स्पून पिसा हुआ धनिया। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी वन पिंच हल्दी, वन टीस्पून जाएगी इसमें पिसी हुई लाल मिर्च। डालने के बाद हाथ की मदद से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम हो तो एक घंटे के लिए चिकन को मैरिनेट होने के लिए लाजमी रखें, इससे बड़ी अच्छी सी मज़ेदार सी जूसी सी चिकन हमारी तैयार होगी। तो अब चिकन को पकने के लिए रखते हैं। एक से सवा कप के करीब मैंने देचके में ऑयल डाल दिया है। साथ ही शामिल करेंगे चार मीडियम साइज़ के मेरे पास प्याज थे, स्लाइस करके ये डाल देंगे इसके अंदर। और आप हाई फ्लेम पे इनको लाइट गोल्डन सा कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए माशाल्लाह से अच्छे से प्याज हमारे फ्राई हो गए। अब इसमें शामिल करेंगे मिक्स साबुत गरम मसाला डेढ़ टेबल स्पून के करीब, और एक मिनट के लिए अच्छे से इसको भी भून लेंगे मसाले को भी। तो ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितने अच्छे से सारी चीज़ें भुन गई। इसमें अच्छा सा गरम मसाले की खुशबू आ गई है। अब इसमें जो चिकन मैरिनेट करके रखी हुई थी सारी ये डाल देंगे। जो बॉल में मसाला रह गया ये भी अच्छे से निकाल के इसी में शामिल करेंगे। डालने के बाद हाई फ्लेम पे इसको भूनेंगे इतना ताकि चिकन का अपना सारा पानी खुश्क हो जाए और चिकन हमारी अच्छे से भुन जाए। तो देखिए माशाल्लाह तेल ऊपर आ गया, चिकन हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें मैं पानी शामिल करूँगी। वन के जी मेरे पास चावल है, उसी हिसाब से पानी शामिल करेंगे। मैंने यहाँ पे चार गिलास पानी शामिल किया है। देखिए चार गिलास पानी चला गया, अच्छी तरह मिक्स किया सारी चीज़ों को। अब मैं इसे ढक के रख दूँगी कम अज़ कम बारह से पंद्रह मिनट के लिए ताकि चिकन हमारी अच्छे से पक जाए और यखनी तैयार हो जाए। तो देखिए माशाल्लाह से ये पक गया है। अब ढक्कन हटा के एक दफ़ा मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। तो आप इसमें कुछ ग्रीन मसाले शामिल करेंगे। एक मुट्ठी पुदीने की पत्तियाँ, एक मुट्ठी हरा धनिया बारीक कटा हुआ, एक टमाटर की स्लाइस, छः से सात छोटी वाली हरी मिर्चें और एक लेमन की स्लाइस ये डालेंगे। इससे बड़ी अच्छी फ्रेश सी खुशबू आ जाएगी हरे मसाले की। तो डालने के बाद एक दफ़ा मिक्स किया सारी चीज़ों को। अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी बीस मिनट पहले भिगोए हुए चावल थे मेरे पास। सबसे पहले मैंने इसमें कुटी हुई काली मिर्च भी डाल दी है वन टीस्पून। अब इसमें चावल शामिल कर देंगे जो कि मेरे पास बीस मिनट पहले बासमती राइस को मैंने भिगो के रख दिया था, पानी निकाल के ये ऐड कर देंगे इसके अंदर। हल्के हाथ से एक दफ़ा चम्मच चला देंगे। अब मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए इसको पकाएंगे ताकि चावल दम वाली स्टेज पे आ जाए। आप इस स्टेज पे नमक भी चेक कर सकते हैं, आपको नमक कम लगे तो आप ऐड कर दें। मैंने डेढ़ टेबल स्पून पहले डाला था, मुझे कम नमक लगा तो वन टीस्पून मैंने और ऐड कर दिया इसमें। अच्छी तरह मिक्स किया, ढक के रख देंगे इसे चार से पाँच मिनट के लिए। तो देखिए चार पाँच मिनट के बाद ढक्कन मैंने हटाया, माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे से चावल हमारे पक रहे, दम वाली स्टेज की आ चुकी है। अब इसके ढक के मैं दम पे रखूँगी कम अज़ कम बारह से पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पे, ताकि अच्छे से चिकन पे चावलों पे दम आ जाए।
तो ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से पंद्रह मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाया, बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही है, बहुत ही मज़ेदार सा हमारा वाइट चिकन पुलाव तैयार हो गया है। recipe आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। recipe पसंद है दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी recipe कैसे बनी। तो देखिए माशाल्लाह कितने खिले खिले से चावल तैयार हुए हैं और बहुत ही मज़ेदार सी खुशबुएँ इसमें से आ रही हैं। तो इस तरह से अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। आप इसे मटन में, बीफ में भी बना सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली recipe के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।